नमस्कार दोस्तों, VS knowledge electric channel में आप सभी का स्वागत है। न्यूज़ नोटिफिकेशन लेकर एक बार फिर उपस्थित हूँ दोस्तों। आज जो वैकेंसी की बात करने जा रहे हैं वह है RRC WCR पश्चिम मध्य railway में वैकेंसी है। सीधी भर्ती है, किसी प्रकार की आपको एग्जाम यहाँ पे नहीं देनी है। अप्रेंटिस की वैकेंसी है, आप यदि आईटीआई होल्डर हैं तो ज़रूर अप्रेंटिस करें। अप्रेंटिस से पैसा और प्रशिक्षण दोनों मिलते हैं। वर्तमान समय में आईटीआई स्टूडेंट्स को इन दोनों की ज़रूरत है और आने वाली railway की भर्तियों में आपको सर्टिफिकेट भी मिल जाएगा और आपका भविष्य भी सुधर सकता है। जिस प्रकार से केंद्र सरकार ने घोषणा कर रखी है कि डेढ़ लाख वैकेंसियों की यहाँ पे आने वाले समय में आपको देखने को मिल सकती है, उनमें आईटीआई स्टूडेंट्स के लिए अलग से रिजर्वेशन कोटा रखा गया है। अब अगर आपके पास में अप्रेंटिस का सर्टिफिकेट है, आप आईटीआई होल्डर हैं, तो आपको मेरिट बेस में काफ़ी छूट मिल सकती है। आपके पास में सुनहरा मौका है अगर आप राजस्थान और मध्य प्रदेश से बिलोंग करते हैं। इसमें कौन-कौन कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकता है, क्या इसका क्राइटेरिया रहने वाला है, कितनी इसमें पोस्ट हैं, सभी डिटेल्स इस वीडियो के माध्यम से अपन जानने की कोशिश करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आईटीआई से निकलने वाली वैकेंसी की अपडेट आपको सबसे पहले इसी प्रकार से मिलती रहे। देखते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन में क्या-क्या दिया हुआ है। जिस प्रकार से दोस्तों आप देख पा रहे हो, 17 नवंबर 2022 का ये नोटिफिकेशन जारी किया हुआ है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। railway भर्ती प्रकोष्ठ पश्चिम मध्य railway station road south civil lines Jabalpur की तरफ से ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया हुआ है। अप्रेंटिस एक्ट के तहत 1961 के तहत ये नोटिफिकेशन जारी किया हुआ है। इसमें आवेदन करने की तिथि है, इसमें ऑनलाइन आवेदन करना है। 18 नवंबर 2022 से ऑनलाइन आवेदन इसमें स्टार्ट हो गए हैं, जो कि 17 दिसंबर 2022 तक इसमें आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अगर आपके पास में क्राइटेरिया है, जिस प्रकार से दोस्तों अलग अलग यूनिट वाइज इसमें पोस्ट दी हुई है। जबलपुर डिवीजन की यहाँ पे बात करें तो जनरल कोटे में यहाँ पे तीन सौ चौवन पोस्ट है। टोटल पोस्ट की बात करें तो यहाँ पे आठ सौ चौरासी पोस्ट इसमें दी हुई है। भोपाल डिवीजन के यहाँ पे इसमें छः सौ चौदह टोटल पोस्ट है और भी जनरल कोटे में इसमें दो सौ पचास पोस्ट इसमें दी हुई है। कोटा डिवीजन की में छः सौ चौरासी, छः सौ पिचासी पोस्ट यहाँ पे दी हुई है, जिसमें अनरिजर्व कोटा की दो सौ छिहत्तर सीटें यहाँ पे दी हुई है। वर्कशॉप कोटा के अंदर एक सौ साठ इसमें दी हुई है। टोटल पोस्ट यहाँ पे बात करें तो पच्चीस सौ इक्कीस सीटें यहाँ पे दी हुई है। आगे बात करते हैं इसमें एज क्राइटेरिया की, तो एज क्राइटेरिया दोस्तों इसमें रहने वाला है पंद्रह साल से चौबीस साल तक आप, अगर आपकी एज है तो आप इसमें ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो, जिसमें S C S T candidate को यहाँ पे पाँच साल की छूट मिलने वाली है और ओ बी सी कैंडिडेट को यहाँ पे तीन साल की छूट यहाँ पे मिलने वाली है। आगे इसमें बात करते हैं, अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो आपको यहाँ पे दस साल की छूट मिलने वाली है। अगर आप डिफेंस अकेडमी से आते हैं तो आपको यहाँ पे तीन साल की छूट यहाँ पे मिलने वाली है, जैसा कि लोग आप देख पा रहे हो।
आगे बात करते हैं इसमें एजुकेशन क्राइटेरिया की। तो एजुकेशन क्राइटेरिया दोस्तों इसमें रहने वाला है टेंथ प्लस एनसीवीटी और एससीवीटी ट्रेड्स के अंदर आपको आईटीआई और टेंथ में आपको पचास परसेंट मार्क मार्क्स होने आपके ज़रूरी है, तो ही आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। आगे इसमें बात करते हैं कौन कौन से ट्रेड के लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो, जिसमें ट्रेड है कारपेंटर है, कंप्यूटर ऑपरेटर असिस्टेंट कोपा है, सिविल है, इलेक्ट्रिशियन है, फिटर है, पेंटर है जनरल में, प्लम्बर है और वेल्डर ट्रेड के लिए आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। वेल्डर में गैस इलेक्ट्रॉनिक्स यहाँ पे ट्रेड इसमें दी हुई है। आगे इसमें बात करते हैं क्राइटेरिया की, क्या क्या रहने वाला है, मॉडल सिलेक्शन आपका किस प्रकार से रहने वाला है मेरिट बेस पे। जिस प्रकार से दोस्तों आप देख पा रहे हो टेंथ प्लस आईटीआई की जो मार्कशीट है, आईटीआई की मार्कशीट है, उसके जो नंबर है उनके आधार पे आपका सिलेक्शन होने वाला है। जिस प्रकार से किसी कैंडिडेट के यहाँ पे टेंथ में अस्सी परसेंट है और आईटीआई में यहाँ पे अस्सी परसेंट है, तो इन दोनों का फिफ्टी फिफ्टी परसेंट यहाँ पे निकाला जाएगा। टेंथ का यहाँ पे चालीस परसेंट काउंट हो जाएगा और आईटीआई का यहाँ पे चालीस परसेंट काउंट हो जाएगा। दोनों का यहाँ पे टोटल बात करें तो अस्सी परसेंट मार्क्स के यहाँ पे आपका सिलेक्शन होने वाला है। आगे इसमें बात करते हैं फीस प्रोसेस की। तो फीस प्रोसेस यहाँ पे सौ रुपये ऑनलाइन आवेदन के रहने वाले हैं। S C S T candidate को यहाँ पे किसी प्रकार का आवेदन शुल्क नहीं देना होगा। आगे इसमें बात करते हैं आपको क्या क्या यहाँ पे लेके जाना है। जैसा कि आप दोस्तों देख पा रहे हो, टेंथ की मार्कशीट आपके पास में होनी चाहिए, सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास में, जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए और आईटी की जो मार्कशीट है एनसीवीटी और एससीवीटी की ट्रेड की मार्कशीट आपके पास में होनी चाहिए ऑनलाइन आवेदन करने के लिए। आगे इसमें बात करते हैं क्राइटेरिया की। विभाग की तरफ से एक हेल्प डेस्क डेस्क नंबर इसमें दिए हुए हैं और ईमेल आईडी दी हुई है। इसमें आप, आपको किसी प्रकार की प्रॉब्लम आती है तो विभाग की वेबसाइट के ऊपर आप ईमेल के माध्यम से या फिर फ़ोन करके आप अपनी प्रॉब्लम शेयर कर सकते हो, जिससे कि आपको किसी प्रकार की प्रॉब्लम का सामना ना करना पड़े। दोस्तों ये था इसका पूरा प्रोसेस। दोस्तों आपके पास में उचित समय है, सुनहरा अवसर है railway में नौकरी करने का, क्योंकि विभाग आने वाले समय में डेढ़ लाख से अधिक पदों के ऊपर वैकेंसी की घोषणा कर चुका है। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है, railway के दौरान इतना अधिक काम होने वाला नहीं है वर्कशॉप के अंदर। आपकी नौकरी के लिए स्टडी भी हो जाएगी, आपको प्रशिक्षण का जो सर्टिफिकेट है वो भी मिल जाएगा और आपको वहाँ पे रहने खाने के लिए जो खर्चा है, सैलरी है पर मंथ के हिसाब से, वो भी मिल जाएगी। मिलते हैं दोस्तों एक नई अपडेट के साथ में नए वीडियो में। आईटीआई स्टूडेंट्स के लिए आने वाली वैकेंसी के अपडेट के लिए सबसे पहले आपको इसी चैनल के ऊपर देखने को मिलती है। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।